बोलने में बहुत बहुत बड़ी बात नहीं, मैं बोल दूंगा, लेकिन जब वो मन से भावना प्रकट होगी ना, जब मन से फीलिंग्स आएंगी ना, जब मन से चीज़ें होंगी ना, सारी चीज़ें, तब इसकी तरफ से भी ऐसा नहीं है।
सही बात। मन से होना चाहिए, बोलने से थोड़ी होगा।
अब इसको भी अब इसको भी ये नहीं होगा कि ज़बरदस्ती बोल दो यार तुम आप रोक दो यार, मैं डिस्टर्ब होता हूँ। अब इसका भी मतलब नहीं होता है कि भाई आप जो भी बोल दो, कोई अगर बोल देता है कि नहीं सचिन को ये, सचिन को, तो ये भी एक्सेप्ट नहीं। आप लोगों को बेशक लग रहा होगा कि अभी हम लोग बहुत खुश हैं, गुन्ना आप लोगों को लग रहा होगा कि सब कुछ ठीक है, सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो चीज़ें नॉर्मलाइज हो रही हैं, बट बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। मनीषा को भी टाइम चाहिए, वो भी टाइम ले रही है, she also needs time and she is taking her time. So I have no, मतलब मेरा कोई भी काइंड ऑफ ऑब्जेक्शन नहीं है, I don't have any objection on this, neither she.
So hello everyone, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि अभी दोनों का लाइव देखा मैंने, जस्ट नेहा सॉरी जगत दीदी का और सचिन दोनों का भी लाइव देखा, तो काफ़ी अच्छा लगा। दोनों अपनी लाइफ में अब मूव ऑन मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, तो देख के काफ़ी अच्छा लगा। मतलब धीरे धीरे चीज़ें सब कुछ अच्छी होती हुई नज़र आ रही हैं। बस ये बात है कि हम लोग उसको कैसे पॉजिटिव तरीके से लेते हैं, तो दोनों ही फैमिली को लेना है अपनी सारी चीज़ें। अब अभी भी लोगों को ये चल रहा है मन में कि नहीं सचिन गलत है अभी भी, क्योंकि उसकी ने जो कम्युनिटी डाली थी तो वो कम्युनिटी में उसने ऐसा कुछ लिखा था, तो जिससे ये लग रहा था कि अभी भी कहीं ना कहीं कुछ परसेंट या फिर काफ़ी कुछ ज़्यादा परसेंट अभी भी जगत दीदी के लिए उसके मन में कुछ बातें चल रही हैं, जो कि लोग काफ़ी कमेंट्स ऐसे कर रहे थे कि सुधर जा, अभी भी समय है, इतनी अच्छी बीवी है, वो सारी चीज़ें आ रही थी। और इन्होंने अपने घर में पूजा पाठ करवाया ताकि जो नेगेटिव एनर्जी है वो घर से हट जाए, कहीं ना कहीं इन लोगों को लग रहा था। तो इसके लिए भी काफ़ी लोग ऐसे कमेंट कर रहे हैं और ऐसे वीडियोस बना रहे हैं कि अगर पूजा करवाना है तो अपने बेटे के चरित्र दोष को हटा के पूजा करवाओ, ऐसे पूजा करवाने से कुछ नहीं होता है, ये सब ढोंग है, कुछ नहीं है, तुम्हारे बेटे ने खूब रासलीला करी और पूजा करवाने से वो दूर नहीं होगा, ऐसे सारी चीज़ें कमेंट आ रहे थे। बट मैं यहाँ पर अगर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहूँ तो मैं यही कहूँगी कि सबसे ज़्यादा दुख और सबसे ज़्यादा नुकसान जो था वो मनीषा को हुआ, सबसे ज़्यादा धोखा मनीषा के साथ हुआ। फिर भी मनीषा चुप रहकर हर गम को सहती रही और अभी भी सब कुछ होने के बावजूद भी वो आती थी, काफ़ी अपने अंदर मन को दुख में दबाए। आप ही बताइए, जब भी वो आई है कभी लाइव तो वो रोई है क्या? नहीं रोई है, उसने बहुत अपने आंसुओं को दबाया है। वो बोलते हैं ना, जहर का घूंट पिया है उसने। तो यहाँ पर जब दो इंसान हैं, दो औरतें हैं, एक ने छल किया है और एक ने छल को सहा है, तो बड़ा कौन हुआ, विजेता कौन हुआ? जिसने छल को सहा है। मतलब उसने जानते हुए भी वो काफ़ी कोशिश कर रही थी कि नहीं ये चीज़ मैं बोलूँ, पर कहीं ना कहीं से उसे दबा दिया जाता था, तो वो अपने मन में ही अपनी सारी बातों को रख लेती थी। वो तो मतलब निकाल भी नहीं नहीं पाई अपने मन से वो बातें, किससे बोले, क्या बोले। और जब बोलने जाती है तो उसे ही झूठा साबित कर दिया जाता था कि ये सब नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हारी सोच गलत है, तुम्हारी ये है वो है, सारी चीज़ें। यहाँ तक कि जब इनके दोस्तों ने भी कहा, सारे क्रिएटर्स ने कहा कि नहीं इन लोगों के बीच में कुछ अफेयर है, तो उनने उसने मानने से इनकार कर दिया कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। मतलब वो अपने पति पर परमेश्वर मान मानकर इतना भरोसा करती थी और अभी भी वो साथ में है। सब कुछ होने के बावजूद भी उसने बोला कि मैं नहीं छोड़ूंगी साथ में, क्योंकि सचिन जो है वो मनीषा का पहला प्यार है और वो कभी उसका साथ नहीं छोड़ेगी, मरते दम तक नहीं छोड़ेगी, उसने बोल के रखा हुआ है। और यहाँ पर जब अभी लाइव चल रहा था, दोनों की पूजा हुई, शादी हुई, जो कुछ भी हुआ, तो कहीं ना कहीं सचिन ने ये प्रॉमिस किया है और उसकी बातों से तो हम लोगों को ऐसा लग रहा है कि नहीं अब काफ़ी कुछ अच्छा होने वाला है, काफ़ी कुछ अच्छी खबरें आने वाली है, फिर से दोनों एक होने वाले हैं। जो लोग चाहते थे कि SachinManisha एक हो जाए, क्योंकि इनकी जोड़ी इतनी प्यारी लगती थी ना, पता नहीं बोलते ना किसी की नज़र लग गई, शायद नज़र ही लग गई होगी। वैसे तो मैं मानती नहीं हूँ कि नज़र वगैरह कुछ होती है, पर भाई बोलते हैं तो भाई उन्होंने इसीलिए पूजा पाठ करवाया। जो कुछ भी है लोग, आप बताइए आपको क्या लगता है, नज़र वगैरह कुछ होती है क्या? और इधर बात करें जगत दीदी की लाइफ की भी एक बार बात कर लेते हैं, तो भाई इनकी बातें तो ठीक ही थी। अब ये बोल रही हैं कि मेरे ऊपर काफ़ी झूठे इल्ज़ाम लगाए गए, क्या झूठे इल्ज़ाम लगाए गए ये तो भैया सचिन बाबू ही जाने कि उन्होंने अपनी भैया एक्स पर कौन से झूठे इल्ज़ाम लगाए थे। उन्होंने बस प्रूफ नहीं बताने दिया, नहीं तो काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाती। ये लोग तो आप भी अच्छी तरीके से जानते हैं, क्योंकि खुद हल्का मैडम ने आकर बताया था कि नहीं दोनों तरफ से था, तो इस बात को मानने से इनकार नहीं किया जा सकता कि दोनों तरफ से चीज़ें थी, बट एक्सेप्ट वो मैडम ने अभी तक नहीं ऑन कैमरा किया है कि हम लोगों के बीच में ऐसा कुछ था। बट इस बात में सचिन को मानना पड़ेगा कि बहुत ऑनेस्ट था और उसने बता दिया कि ये सारी सच्चाई थी और हम लोगों के बीच में कुछ ऐसा था। तो इसीलिए सचिन को लोग बोल रहे हैं कि उसने कम से कम माना तो सही। और जो बोलते हैं कि जगत दीदी को क्यों घसीटा जा रहा है, एक औरत को क्यों इतना बदनाम किया जा रहा है, बात बदनामी की नहीं है। सोशल मीडिया पर अगर आप अपने ब्लॉगिंग शेयर कर रहे हो, अपनी लाइफ बता रहे हो, तो आप लोग आपको पसंद करते हैं, तो लोगों की आदत होती है कि आप उनके साथ कैसे धोखा छल कपट करके आप एक झूठा चेहरा उसे दिखा रहे हो, तो आपको ये चीज़ें सारी चीज़ें झेलनी पड़ेगी। मुझे उन्होंने जो आके रोक कर बोला मुझे इतना क्यों बदनाम किया जा रहा है, आप मेरी क्यों इस प्रकार से धज्जियाँ उड़ाई जा रही, तुम्हारे घर में माँ बेटी बहन होती तुम भी उनके साथ ऐसा ही करते क्या? तो भाई साहब ऐसा नहीं है, सोशल मीडिया पर आप दिखा रही हो ना, इसी के इसीलिए आपके साथ ऐसा हो रहा है। तो बहुत सारी होती हैं, ऐसा नहीं घटनाएं सिर्फ आपके साथ हुई है, हर परिवार हर घर में ऐसी घटनाएं होती हैं, पर वो सोशल मीडिया पर नहीं आते हैं, तो उन लोगों की सारी चीज़ें ऑफ कैमरा शॉर्ट आउट हो जाती हैं, इस तरीके से नहीं फैलती है जिस तरीके से तुम्हारी सोशल मीडिया पर धज्जियाँ उड़ी है। समझ में आती है मैडम कोई बात तो समझ ले अच्छे तरीके से। बात करते हैं ताशी की। ताशी का इसमें कोई दोष नहीं है, ताशी को सिर्फ सज़ा मिली है अपने माँ के कर्मों की। जो उसकी माँ ने गलतियाँ करी हैं उसके कर्मों की उन्हें सज़ा मिली है, तो माँ ही भरपाई कर सकती है। और माँ कैसे भरपाई करेगी वो उसकी माँ से अच्छा और कोई बेहतर जान ही नहीं सकता है कि उसको अपनी बेटी के लिए क्या करना है क्या नहीं करना है। तो कुल मिलाकर सारी चीज़ें सही होती ही नज़र आईं। तो हम भी यही चाहते हैं कि दोनों अपनी लाइफ में मूव ऑन करें और दोनों की फैमिली उनके साथ में है। काफ़ी लोगों का ये कहना है कि नहीं सचिन की फैमिली उसके साथ में है और जगत दीदी के साथ कोई नहीं है, तो भैया उनकी फैमिली भी उनके साथ में है, ऐसा कुछ नहीं है। बस यहाँ पर गलती है कुछ अभी भी है, जगत दीदी की अभी भी गलती है, क्योंकि उनकी बातों में और हर चीज़ में भाई मुझे तो नज़र आ रहा है एटीट्यूड, घमंड और सारी चीज़ें। बाकी जिसको नहीं आ रहा है अपना अपना सोच है, अपना अपना रिएक्शन है। तो आप लोग क्या कहना चाहते हैं? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें और अपने परिवार का ज़रूर ख्याल रखें।